नमस्कार दोस्तों जन्ता की आवाज में आपका हार्दी स्वागत आज हम विका ने रहे हैं सब को जैसे पता है 26 तारिक से हर्टार पे 108 आपात करीन एमुलेज शेवाए इनका कारण क्या है यह आप सब देख पा रहे हैं इनका कहना है ठेका परता यह समाब तो सरकार उसका संचालन करें यहां जो हर्टाग पर बेठे हैं करमचारी इन से बात करेंगे सर आपकी विसेश क्या मांगे हमारी विसेश मांगी है मुख्य मंतरी जी से कि जो इतने दिनों से इतने सालों से ठेका परता से चल रहे हैं करमचारी हम यह चाहते हैं कि मुख्य मंतरी जी जो है है क्या प्रेसानी हो रही है तो इससे बहुत सारी समस्साहिं आती है अगर कोई मैडिसन का प्रोलंप हो कोई मेनेजमेंट अगर गार्डीयों का थि अगर हम उसके खिलाब बोलते हैं तो उसका ट्रांसफर कर दिया जाता है या उसे बाहर निकाल दिया जाता है तो ये चीजें बंद हो जाएगी ब्रिष्टाचार पे रोक लगेगा और करमचारी जो 6000 करमचारी एमूलेंस में काम कर रहे हैं इतने टाइम से उनके भी परिवारों के जो राजस्तान सरकार हमने इमूलेंस पे लिखा दिया उसे डेखे जो यूवा लोग है जो ज़ियनम स्टाफ हैं वह देखे guess हौप होती है कि हमहें सरकार'd कभी अपने करमचारी मानेगी तो राजस्तान सरकार लिखाने के इस एवेज में हमें यह है कि अपने जीवन के 10 साल हमने इसमें लगा दिये कि कोई सरकार हम्यारी सुनेगी तो यह राजसतान सरकार या तो अहटा है सरकार जो अनाम दे दें और यह फिर हम करम चारी हैं जो उनको अपना सरकार अपने अंडर में फिर अन्डर continent सरकार है तो एक हुमन को आप ठेके पर देखे उसका सोसन करवा रहे हैं इस चीज के हम खिलाब हैं अभी आपको क्या सेलरी मिल रही है अभी सेलरी हमें किसी को नोजार किसी को सत्यासी सो शासी सो अठातर सो कोई फिक्स नहीं है जैसे मर्जी वह अपना सेलरी का एक प्रोटो कोलने के बाद कोई जवाब नहीं देता हजारों हमारी एचार रिपार्टमेंट में अप्लिकेस ने लगाई हूए ओनलाइन भी लेकिन उसका कोई संतोस पर जवाब नहीं होता गुमा दिया जाता है हर करमचारी को अगला कदम क्या उठा होगा अगला कदम हमारे यह है कि ह दस साल हो चुके हैं अब यहां पर जलने पर दस दिन तो आपको देख लेए हो गया आपको क्दम क्या रहेगा हमें पता है राजस्तान सरकार सवेधन सील है वह सवेधन ही नहीं है हमारी आवाज जरू सुनेगी हमें विश्वास है हम गारियां बंद नहीं करना चाहते जन पूर्चे की उनतक और वह इस बात को समझेंगे हम यहीं हैं बैठे वे और हमारा दरणा चलता रहेगा यह जंग खतम नहीं होगी जब तक हमारी आवाज को माना नहीं जाएगा आम जनता को वाइशते कि आप अपने बच्चों से भी उमीद रखते हैं से जुड़ा हुए है उनकी जिंदगिया जुड़ी हुई है कोई भी एक्सिडेंट होता है उसको हम उठाते हैं आप इस चीज को समझते हैं ऐसी सेवा को जो जीवन रखशक सेवा है उसको ठेके पर दे के हम अपने जीवन और हमारा भी जीवन खत्रे में है इस चीज़ को समझे और आप स्पोर्ट कीजिए इसको ताकि आप भी ये सोचिए कि आपका बच्चा गर 108 में लगा हुआ है जो मौत अपने हाथ में लेकर आपकी जान को बचाना चाता है उसके स्पोर्ट में आईए कि उन्हें इंसाफ मिले हुमन को ठेके पे देना बंद कीजिए ये उनका सोचने उनके सातन्याए है जैसे कि आपने देखा इनका मकसद एक ही है कि जो आप ठेका पर था है वो अटाई जाए सरकारी करमरियो हो और इनकी आप जो नाइट में हम देखेंगे आज नाइट में इनकी रात कैसे गुजारते हैं सारी देख दाउन हो रहा है हम बुरी हालातों से गुजर रहे हैं जनता से उमेद करते हैं कि जिस परकार से हम जनता की उमेद करते हैं जनता की सेवा करते हैं उसी परकार से जनता से उमेद कर रहे हैं कि जनता हमारा समर्तन करें और हमें नयाय दिलवाए कि हमारे 12 गंटे की डूटी ह हमारे करमचारियों को जैसे 40-40 साल की उम्मर के हो चुके हैं उनको अटा दिया गया है जद मर्जिक कंपनी अटा देती है उसको दुबारा लिया जाए और हमारे ठेका परता से मुक्ति करके और हमें एक अच्छा जीवन जीने के लिए सरकार परदान करें जैसे कि सब को पता किया कि इसका कुछ सरकार पर असर पड़ेगा सरकार पर सर भी पड़ेगा और उसका में पॉजिकी नूजब ही मिल रहे क्योंकि जब भी हम किसी भी जनपरती निधी से मिलते हैं तो यह कि हमारे पासा कि यहाँ पर जन परतिनीधी आए जिन को आपने वोट दिया हो बिल्क प्रवाइब ते कि आपका जो मामला है वो अतिस वेदन सील है और मैं इसको मुख्य मंत्री मोदे और मने ये चिकिस्टा मंत्री मोदे से जल्दी सला मस्वरा करके सुल जाने की कुरी कोशिश करूँगा इनको मंत्री बीडी के लाजी ने आस्वासन दिया है बहुत जल्द इनका आस्वासन और कोई आए कलम ममर्शिंग बाटी जी और गोविन शिंग डोटासरा जी और सुकराम जी भिश्णुई तीनों से मिले हैं और तीनों के दुआरा यही आस्वासन दिया गया है कि आपकी जो मांग है वो जहे जह और इसको जल्दी इसलगा दिया जाएगा और यहां पर आपके पास कलेक्टर साब आये हुँगा आप जो आप मुझे दोगे वह मैं सरकार के पास में रखुवा सरकार से जो भी आप संदेश हैगा वो मैं आपको दूँगा और जल्दी आपको वर दस दिन हुआ है यहां पर दस दिन में आपने बताया कोई सरकार से आपके पास नोटिस है यहां से जाना अटाने का या कुछ ऐसा बोला या समझोता कई भाई हो जाएगा ऐसा कुछ नहीं जी हमने पूरी परमिशन से लिया था और बिल्कुल एकदम शांती पुन काम है और हैं यहां पर मांग सही है क्योंकि तक सारवाम हुआ है इससे लाग रहे हैं में जिस सरकारी फिल बोहुए है देख पा रहे हो इनकी मांगे भी सही है और सारे डोकुमेंट उन्होंने मुझे फोटो को भी दी है और अगर आप चाहते हो तो इस्टुडियो मांगे चेक भी कर सकते हो और इनकी मांगे आप भी देख सकते हो